नमस्कार दोस्तों इंडियन मनी डॉट कॉम के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का फिर से स्वागत है। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त शारदा। दोस्तों, क्या आप वरीड हो, क्या आप फ्रस्ट्रेटेड हो क्रेडिट कार्ड फ्रॉड से? क्या आपको दिक्कतें आती है, क्या आप इससे बचना चाहते हो? तो इसकी जानकारी जो है मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तुरंत जाइए, मेरा वीडियो अंत तक देखना मत भूलिएगा। और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तुरंत जाइए सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि आपको पूरा नोटिफिकेशन मिल सके। और अगर आपने Indian money financial freedom app को डाउनलोड नहीं किया है तुरंत जाइए डाउनलोड कीजिए। इसके दो वर्जन है, आईओएस और एंड्रॉयड, और इसका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे के रखा है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, एक छोटी सी कहानी मैं अपने बारे में बताना चाहता हूँ आज आप लोगों को कि दो हफ्ते पहले मेरा जो क्रेडिट कार्ड है वो एक शॉपिंग साइट में यूज़ हुआ था। अभी ये पहली बार नहीं है, ये दूसरी बार है। तो जस्ट इमेजिन कीजिए, इससे बड़े परेशान हूँ मैं, और मैं नहीं, ऐसे दुनिया के बहुत लोग हैं जो इससे परेशान हैं। आप जितना भी इंटेलिजेंट हो, आप जितना भी केयरफुल हो, जितना भी प्रोटेक्ट करने की कोशिश करें, फिर भी कभी ना कभी क्रेडिट कार्ड इंफॉर्मेशन लीक हो सकती है मार्केट में। आपको पता है दोस्तों कि जो कंपनीज़ है, जो बैंक्स है, जो जितने सारे क्रेडिट कार्ड कंपनीज है, वो कितना खर्चा करती है फ्रॉड प्रिवेंट करने के लिए। लेकिन मान लीजिए आपने, अगर आपके साथ कोई क्रेडिट कार्ड फ्रॉड नहीं हुआ है, फिर भी आपका जो खर्चा है, वो जो फ्रॉड प्रिवेंशन का जितना भी खर्चा है वो लगा देती है आपके प्रोडक्ट्स में, तो आपको एनी हाउ पेमेंट करना पड़ता है। तो ये बड़ी दिक्कतें आती है और इससे बचने की जो है हमको बहुत सारे उपाय सोच के रखना चाहिए ताकि हम इससे बच सकें और केयरफुल हो सके। तो, तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि किस तरीके से जो हम इस क्रेडिट कार्ड फ्रॉड से बच सकते हैं। तो ध्यान से मेरा वीडियो अंत तक देखिए। तो चलिए दोस्तों जानते हैं क्या-क्या तरीके हैं जिससे हम क्रेडिट कार्ड फ्रॉड से बच सकते हैं दोस्तों। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, पहला अलर्ट मैसेज जो है वो एक्टिवेट करके रखना बहुत ज़रूरी है। अभी अलर्ट क्या है, जैसे आपने दोस्तों क्रेडिट कार्ड कहीं कंपनी से लिया या फिर बैंक से लिया है, तो इमीडिएटली अपना जो एसएमएस फैसिलिटी है वो तुरंत जाके उसको एक्टिवेट कराइए, ताकि कल को आपका, आपका जो क्रेडिट कार्ड है अगर कहीं पे शॉपिंग साइट में यूज़ हो रहा है या फिर कहीं पे मार्केट में यूज़ हो रहा है तो तुरंत आपको एसएमएस आ जाए। अगर आपको एसएमएस आ गया तो इमीडिएटली आप क्या करोगे, एक्टिवेट हो जाओगे, अलर्ट हो जाएगा और इमीडिएटली आप इसको रिपोर्ट कर सकते हो या फिर पुलिस को या फिर क्रेडिट कार्ड जो कंपनीज को, ताकि आपका कार्ड ब्लॉक हो सके। अगर आपका अलर्ट सर्विस एक्टिवेटेड नहीं है तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि अगर आपका कार्ड खो गया है या फिर मिस यूटिलाइजेशन हो रहा है दोस्तों। तो ये सबसे पहला इंपॉर्टेंट चीज़ आपको करना चाहिए दोस्तों। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ जो है आपका जो, अभी देखिए दोस्तों, हम लोग कार्ड लेके यूज़ करके शॉपिंग साइट्स में यूज़ करते हैं और कभी-कभी वो क्या दिखाता है कि सेव योर कार्ड, क्योंकि आपका जो कार्ड इन्फॉर्मेशन वो सेव कर देता है। लेकिन हमको जो है लिमिट कर देनी चाहिए ऐसे रॉन्ग जो साइट्स है, या फिर अगर आप साइट्स को नहीं जानते हो तो उसमें कार्ड आपका इन्फॉर्मेशन कभी भी मत सेव कीजिए, या फिर कहीं भी कोई भी साइट्स में ना आपका कार्ड इन्फॉर्मेशन सेव मत कीजिए। आप जितने बार डालना चाहते हो डाल सकते हो, लेकिन सेव कभी मत कीजिए, क्योंकि उसमें रिस्क फैक्टर हो सकता है। जो हैकर्स है, जो एक्चुअली इसको हैक करना चाहते हैं, वो अगर कार्ड इन्फॉर्मेशन सेव है तो बहुत आसानी से कार्ड इन्फॉर्मेशन ट्रैक कर सकते हैं और इसको मिस यूटिलाइज कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों जितना आप कार्ड इन्फॉर्मेशन जो है कम जगह पे डालोगे, ऑटोमेटिकली जो हैकर है या फिर जो चोरी करना चाहता है उसको डेटा नहीं मिलेगा। इसीलिए कम जगह पे या फिर नहीं करना चाहते हो तो वो भी मत करो। तो इमीडिएटली कार्ड को डालो और यूज़ करो, डोंट सेव दोस्तों। तीसरा इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या करना चाहिए आपको, जैसे आपको कोई जीमेल में या फिर ईमेल वगैरह जो आता है जहाँ पे लिंक वगैरह रहता है जिसको आप जानते नहीं हो या अननोन सोर्सेस से आया है, उसको क्लिक मत करो। क्योंकि क्या होता है, अगर आप उसको क्लिक करते हो, हो सकता है वो हैकर के थ्रू हो या फिर कोई एक्चुअली आपका डेटा चुराना चाहते हो या फिर आपका सोशल मीडिया अकाउंट्स को हैक करना चाहते हो, तो वो दिक्कतें पैदा कर सकती है। तो आपको क्या करना है, ऐसे अननोन सोर्सेस से लिंक को क्लिक करना नहीं है आपको, तुरंत इसको अवॉइड करिए ताकि आप इस क्रेडिट कार्ड फ्रॉड से या फिर इसी तरह के जो फ्रॉड होते हैं उससे बच सको दोस्तों। दोस्तों चौथा इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो फ्रॉड हुआ है आपके साथ, अगर मान लीजिए क्रेडिट कार्ड फ्रॉड हुआ है, उसको रिपोर्ट करना बहुत ज़रूरी है। क्रेडिट कार्ड कंपनी को और पुलिस को रिपोर्ट करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप रिपोर्ट ही नहीं करोगे तो लोगों को पता कैसे चलेगा कि किसी ने फ्रॉड किया है। अब मान लीजिए मेरे साथ कुछ फ्रॉड हो गया है, अभी मैं उसको रिपोर्ट ही नहीं करूँगा तो जो चोरी किया है वो और दूसरे लोगों के साथ भी कर सकता है और दिक्कतें पैदा कर सकता है। इसीलिए अगर आपके साथ होता है तो उसको रिपोर्ट करिए, उसको प्रेजेंट कीजिए पुलिस के पास, ताकि इस तरीके जो हैकर है या फिर चोरी करने वाले हैं वो इस तरह की जो प्रॉब्लम्स है वो क्रिएट ना करे और क्रेडिट कार्ड फ्रॉड ना करे। तो दोस्तों ये चार चीज़ें जैसे मैंने बताया, ये इमीडिएटली आप अगर फॉलो करेंगे तो हो सकता है आप क्रेडिट कार्ड फ्रॉड से बच सको। तो दोस्तों ये जो इन्फॉर्मेशन मैंने दी है, इसी तरह के बहुत सारे इन्फॉर्मेशन मैं अगले वीडियो में लाने वाला हूँ। मेरा वीडियो फॉलो करते रहिए और इसको लाइक शेयर कमेंट करना दोस्तों मत भूलिए। और इसी तरह के जो इन्फॉर्मेशन है दोस्तों आपको कहाँ मिलेंगे, घर बैठे Indian money financial freedom app में। तो तुरंत जाइए इसको डाउनलोड कीजिए। घर बैठे 28 तरह के कोर्सेज जो है आपको घर बैठे मिल रहे हैं ताकि आप इसका लाभ उठा सको। इन्वेस्टमेंट के बारे में, म्यूचुअल फंड के बारे में, स्टॉक मार्केट के बारे में, लोन्स के बारे में, लोन एलिजिबिलिटी बढ़ाना है उसके बारे में, बिजनेस ग्रो करना है उसके बारे में, और अगर आपको कैरियर बिल्ड करना है दोस्तों तो किस तरीके से आप कैरियर बिल्ड कर सकते हो उसके बारे में जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको इस ऐप में मिल रही है। अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तुरंत जाइए, इसका लाभ उठाइए। मैं बहुत सारे ऐसे वीडियोस आपके लिए बनाता रहूँगा। धन्यवाद दोस्तों।